Hello friends, मैं टुनटुन कुमार आपके अपने YouTube channel Onlinegkgs Classes से। तो फ्रेंड्स, आज का video जो है साइंस के केमिस्ट्री का एक टॉपिक्स है कि कौन से पदार्थ का pH मान कितना होता है। तो इससे पहले आप अगर मेरे YouTube channel पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको किस टॉपिक से रिलेटेड ट्रिक्स एंड video चाहिए। तो चलिए आज की इस video को शुरू करते हैं। तो देखिए, कुछ सामान्य पदार्थों का pH मान के बारे में इस video में चर्चा किया गया है। तो जल का pH मान जो होता है सात होता है। जल का pH मान सात होता है। तो इसको याद हम कैसे करेंगे? हम लोगों को हफ्ता में सातों दिन जो है जल का ज़रूरत होता है, तो जल का pH मान सात होता है। उसी प्रकार है नमक का pH मान कितना होता है। क्वेश्चन इसी प्रकार से एग्जाम में आएगा कि नमक का pH मान जो है कितना होता है। तो नमक का pH मान सात होता है। अब इसको याद कैसे करेंगे? तो नमक का ज़रूरत जो है हम लोगों को हफ्ता में सातों दिनों का होता है, इसीलिए इस तरह से हम याद कर सकते हैं कि नमक का pH मान जो है सात होता है। फिर है रक्त का pH मान। रक्त का pH मान होता है सिक्स सेवन पॉइंट फोर। रक्त का pH मान होता है सेवन पॉइंट फोर। इसको कैसे याद करेंगे? तो देखिए, रक्त का जो डोनेट होता है रक्त, वो हफ्ता में सातों दिन खुला रहता है और हम लोगों को कम से कम साल में चार बार रक्त डोनेट करना चाहिए। तो इस तरह से हम जो है रक्त का pH मान याद कर सकते हैं कि रक्त का pH मान सेवन पॉइंट फोर होता है। उसी प्रकार है आंसू का pH मान। आंसू का pH मान भी सेवन पॉइंट फोर होता है। तो इसको कैसे याद करेंगे? तो जब हम रक्त डोनेट सातों दिन जो खुला रहता है और साल में जो है चार बार हम लोग रक्त डोनेट करते हैं, जिससे ज़रूरतमंद लोगों को रक्त मिल जाता है, तो उससे क्या होता है कि लोगों के आंखों में आंसू नहीं आते हैं। इस प्रकार से हम इसको जो है याद कर सकते हैं। फिर है कि नींबू का pH मान कितना होता है। तो नींबू का pH मान जो होता है टू पॉइंट टू होता है। तो इसके हम लोग, इसको हम लोग जो है कैसे याद कर सकते हैं? तो नींबू का pH मान टू पॉइंट टू होता है। तो मार्केट में जाइएगा तो दो रुपये में दो नींबू मिलते हैं, यानी कि टू पॉइंट टू नींबू का pH मान होता है। फिर है दूध का pH मान। दूध का pH मान जो होता है सिक्स पॉइंट फोर होता है। तो इसको हम लोग कैसे याद कर सकते हैं? तो देखिए, दूध जो है चौंसठ रुपये लीटर मिलता है। तो इस प्रकार हम जो है याद कर सकते हैं कि दूध जो है चौंसठ रुपये किलो मिलता है, यानी कि सिक्स पॉइंट फोर है। फिर है सिरके का pH मान। सिरके का pH मान कितना होता है? तो सिरके का pH मान टू पॉइंट फोर होता है। सिरका जो है एक प्रकार का नींबू की तरह ही होता है, तो दो चार जो है सिरके की ज़रूरत होती है। फिर हम लोग चलते हैं शराब का pH मान।
शराब का pH मान जो है 2.8 होता है। शराब का pH मान 2.8 हो, एट होता है। तो इसको हम लोग याद कैसे करेंगे? तो इसको याद करने के लिए देखिए, दो व्यक्ति ऐसे हैं जो सुबह आठ बजे उठकर शराब पीते हैं, तो ऐसे जो है हम शराब का pH मान याद कर सकते हैं 2.8। फिर है मानव लार का pH मान, यानी जो मानव के मुंह से जो लार टपकता है उसका pH मान कितना होता है? तो उसका pH मान जो होता है 6.5 होता है। उसका pH मान 6.5 होता है। यानी आप किसी भी व्यक्ति को लार टपकते हुए देखे होंगे, चाहे वो पाँच साल का व्यक्ति हो या पैंसठ साल का, तो पैंसठ साल के व्यक्ति से भी जो है लार टपकता है, यानी 6.5 होता है उसका लार का pH मान। उसी प्रकार है समुद्र जल का pH मान कितना होता है? समुद्र जल का pH मान होता है 8.5। तो इसको कैसे हम लोग याद करेंगे? तो इसको इस प्रकार से हम याद करेंगे कि हमको समुद्र जल लाने के लिए जो है 8.5 किलोमीटर चलना होता है। तो इसको इस प्रकार से हम याद कर सकते हैं कि समुद्र जल लाने के लिए हमको जो है 8.5 किलोमीटर जो है चलना होता है, इसीलिए जो है इसको याद करेंगे कि समुद्र जल का pH मान 8.5 होता है। उसी प्रकार है मानव मूत्र का pH मान। मानव मूत्र का pH मान जो होता है 6 होता है, यानी हम लोगों का पेशाब जो होता है उसका pH मान जो होता है सात छः होता है। तो इसको एक ट्रिक से याद कर सकते हैं कि मूत कर छक्का मारा है, यानी मूत कर छक्का मारा, this is a funny tricks, लेकिन ये जो है आपको जल्दी याद हो जाएगा कि मूत्र का जो है pH मान कितना होता है, तो छः होता है। उसके बाद है pH मान का पता लगाने का जो है सिलसिला वो किसने खोजा? तो pH मान का पता लगाया था सबसे पहले सारेंस ने। तो इसको कैसे हम लोग याद कर सकते हैं? तो इस video के माध्यम से आपको जो है सभी का pH मान मालूम चल गया होगा। तो इससे हम कह सकते हैं कि pH मान सारे लोगों को पता चल गया हो, यानी सारेंस। तो pH मान का पता किसने लगाया था? तो सारेंस। सो गाइस, हम आशा करते हैं कि आपको ये video जो है बहुत अच्छा लगा होगा और ये pH मान आपको याद भी हो गया होगा। तो इसी प्रकार के video जो है मेरे चैनल पे आते रहता है, तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड लाइक कर सकते हैं, और आप बता सकते हैं कि आपको कौन से टॉपिक से रिलेटेड ट्रिक चाहिए। सो गाइस, video देखने के लिए thank.